नमस्कार स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल मेडिकली स्पिकिंग पर और मैं हूँ आपके साथ प्रेड़ना वजन बढ़ने और लटकते पेट की दिक्कत से काफी लोग परिशान रहते हैं फिजिकली फिट रहने के बाद भी उनका वजन कम नहीं होता है कई बार डाइट में बदलाफ करने का भी कोई खास फायदा नहीं होता है कुछ लोग तो इसके लिए उपरेशन तक कराने के लिए तयार रहते हैं लटकती बैली फैट आपके परसनालिटी को बुरा बनाती है लेकिन रोज सुबह अगर आपने इस एक पानी को पीना शुरू कर दिया तो आपका वजन बहुत आसानी से कम हो सकता है जी हां हम बात कर रहे हैं मेथी और सौफ के पानी की इन दो मसालों से बना पानी शरीर के लिए कई रूपों में फायदे मंद है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इस से जुड़े बड़े फायदे और इस पानी को बनाने का तरीका पहले आपको एक चम्मच सौफ लेना है एक चम्मच मेथी और उसे एक कप पानी में पूरी राद के लिए भिगो कर छोड़ दें सुबह उटकर सौफ और मेथी को छान कर अलग कर लें अब बचा हुआ पानी आपको पीना है अगर आपको ये पानी कड़वा लगे तो आप इसमें शहत मिला सकते हैं पानी पीने के बाद आप इन भीगे हुए बीजो को चबा कर खा भी सकते हैं इससे पाचन सही होता है चली अब आपको बताते हैं सौफ और मेथी पानी के फायदे रोज सुबह उटकर खाली पेट सौफ और मेथी के पानी को पीने से शरीर अच्छी तरह से डीटॉक्स हो जाता है सभी प्रकार का कच्रा धीरे धीरे शरीर से बाहर निकल जाता है लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि इस पानी को 15 दिनों से ज्यादा समय तक लगातार ना पीए मेथी और सौफ दोनों में एंटी ऑक्सिडेंट की भारी मात्रा मौजूद होती है इसलिए ये एक अच्छे इम्म्यूनिटी बूस्टर के रूप में काम करता है मेथी सौफ पानी पीने से शरीर की रोग प्रतिरोधक शम्ता यानि की इम्म्यूनिटी बढ़ती है इसके लावा दोस्तों मेथी और सौफ का पानी पाचन तंत्र के लिए रामबान होता है ये पेट साफ रखता है और पाचन की प्रक्रिया को सरल बनाता है इसे पीने से कब्स, एसेड़िटी और ब्लोटिंग जैसी समस्या से जल्दी राहत मिल सकती है नियमित रूप से मेथी सौफ पानी पीने से वजन कम करने में मदद मिल सकती है ये वेट लॉस के प्रोसेस को और भी ज्यादा आसान बना देती है ज्यादा बहतर रिजल्ट के लिए आप इसके बीज को चबा कर भी खा सकते हैं उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसे ही और तमाम हेल्थ रिलेटेड रोचिक जानकारियों के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल मेडिकली स्वीकिंग धन्यवाद